सब्सक्राइब कीजिए महेश टेक्निकल चानल को प्रेस कीजिए बेल आइकन को लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए हेलो दाइस आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं कि आप किस तर से अपने फोन को हैंग होने से बचा सकते हो सब्सक्राइब की its स्च और एकम अपने àsपने चाहिस वीडियो में आपको बाताने वाला हूं अंश्कार दोस्तों मिरा अड़ी महेश आप देख रहे मैंश अंटेक्निकल ईटेकं लक्सक्राइब 9 सबसे पहला जो चीज आ जाता है हमारे सामने वह आती है इंटरनल स्टोरेज और आपकी एस जिकार तो सबसे जो बड़ी प्रॉब्लम में वह होती है इंटरनल स्टोरेज की बहुत सारे फोंस में जो है इंटरनल स्टोरेज 8GB, 4GB या फिर 16GB होती है तो इस वज़े से जादा अब का फोर्ट है क्यूंकि आप इंटरनल स्टोरेज की ब्र सिर्चेश को यॉग्ट करने होना चाहिए तो आपके 8GB है तो अपने फोन लेते हो ती पूरी जगती फोल हो जाती है शेशल करने लगता है कि तो इसके वाइसरे पूरी जगता है किसी जगत है की में जगती साइब को सब्सक्राइब के और लाँ भी थायो नहीं हो दिएoud होती है तो गाई इसी तरीके से आपका फोन भी काम करता है अगर आपके फोन में स्टोरेज ही नहीं होगी तो वह application को क्या access करेगा तो बस यही इसका logic है गाई तो आपको इंटरनल मेमरी को दो जीबिया एक जीबि खाली रखना है अब बात आती है SD刊 की, तो SD कारो क्यों खाली रखने क्यों की वो तो हमारे इंटरनल का पार्ट तो है नहीं तो guys सब से पहले में आपको बता दो अगर आप उसे अपने फोन में लगा देते हो तो वह भी एक phone का इससा हो जाता है तो जब आप अपने फिदियोZ होते हैं तो उन्हें एक्सिस करने में उस फोन को आपको प्रिशार्पी क्योंकराइब कॉछ होगय को सब थो और फ्रॉंस तेखनीक जो है वह एंवांडेड आपस के और 1975 वाले जो apps होते हैं उने तो अग आप हम सब जानते हैं कि हम Google Play Store से बहुत सारे applications free में download कर सकते हैं तो इसका मेतलब यह नहीं कि हम कोई भी application ले, lock screen ले ले यह ले वो ले ले और उसे अपने phone में use करें क्यों तो guys इसके अंदर बहुत सारे advertisement होते हैं और आपका जब phone connect हो जाता है internet के जरीए तो आपके phone में जो applications होते हैं वो automatic आपके phone display पे lock screen पे advertise शो करने लगते हैं बीना आपकी मरजी के तो guys यह problem create करता है क्योंकि अगर आपके permission के बीना अगर advertise शो होगी और ज्यादा advertise शो होगी तो उसके वज़े से भी आपका phone जो है वो जाने लगते हैं और उसके वज़े से आपका phone हैंग होने लगता है उसके पाद जो थर्ड जो चीज़ यहां पर आ जाती है वो आते है RAM के उपर तो RAM यह बहुत जादा माईने रखता है किसी भी Android phone के लिए सबसे पहले मैं आपको बता दू बहुत सारे फोन में क्या होता है गाईज 2GB RAM होता है 1GB RAM होता है जिस phone के अंदर कम RAM होता है उनका phone ज्यादा थर हैंग होता है क्यूंकि Guys, हम बहुत सारे applications ऐसे भर देते हैं, जिनकी जरूत भी हमें नहीं होती है, तो वो क्या करते हैं, वो background में RAM यूज़ करते रहते हैं आपका, तो अगर आपका RAM फूल हो जाएगा, तो जब आप कोई नई application को install करेगा, और open करने जाओगे, तो open ही नहीं होगे, क्यूद कि उसके पास जगह लएढ नहीं है, और storage ही यह नहीं है उसके पास तो वो open क्या होगी, क्यूद कि कोई भी application को open करने के लिए, एक्सेस करने के लिए, हमें storage की जरूतोतिती है, घ्रायम की जरूती है, और जो बड़े बड़े अप्लिकेशन होते हैं लाइज अप्लिकेशन अगर आपका फोन लोग विजट वाला है तो आपको लाइज अप्लिकेशन लेने की ज़रूप नहीं है आप उसका लाइट वर्जन यूज कीजिए जैसे फेस्बूप हो गया ट्विटर हो गया इन सारे अप्लिकेशन के आप लाइट वर्जन भी यूज कर सकते हो तो इसके वज़े से आपका जो है रैम मैनेजमेंट जो है वो सुधर जाएगा और आपका फोन अच्छे से काम करने लेगा तो अगर आपका फोन में ज्यादा एनिमेशन है तो वह आपके फोन को हैंक करेगा तो उसे करने के लिए गाइए उसे स्लो करने के लिए आपको क्या करना है आपको अपने फ़ोन के अनधर जाना के जाना है और आपको इहां पना एक उप्チャम करेगा विल्ट नमबर करके अगर आपका उन्फोर इनी नेमेशन स्केल और एनिमेटर सेटेंगस होते हैं अपने फोन मे कहा करना है वडिपेंड़ होते हैं यानि की रिफॉल्ट Calling कर देना है या फिर ओफ इन चीज्जों का अगर आउफ पर करेंगे तो आपको फटा से पता चलेगा कि आपका फोन फास्ट हो गया है तो गई ये भी आप यू मेन चैजित ऑफ आ ke इन सब्सक्राइब करते हैं तोडिक से सब्सक्रान को यह दो एक पर्नक देख सकते हो जो क्लियर हो करते हैं तो प्लीज लाइब किजिए शेयर किजिए सब्सक्राइब किजिए हमारे चैनल को जिसका में मैं है टेकनिका स्थेंगे सोच वाचिंग आइज